नमस्कार, प्रियदर्शकों, आज के स्कारिक्रम में हम चर्चा करने जा रहे हैं, मकर राशी वाले जातकों के लिए सितंबर का महीना क्या लेकर आ रहा है स्वगात? सितंबर के महीने में आपका स्वास्त कैसा रहेगा? करियर और फाइनेस का दृष्टी कोण क्या संकेत देने जा रहा है? इसी के साथ में आपका भाक्य, शिक्षा, यात्रा, दामबक्त्य जीवन और प्रेम संबंधों की सतियां सितंबर के महीने में किस प्रकार आपके सामने प्रदर्श्यत हो की यही अग्रिम जानकारी आज आपके सामने प्रसूर्ट करने जा रहा हूं और समय आने से पहले यदि आप भविश्य के बारे में जान ले समझ ले तो आप फ्यूचर की प्लानिंग बहुत ही सहज तरीके से कर सकते हैं और यही मेरा प्रयास बना हुआ है तो सर्व प्रथमिस्तती में सितंबर का महीना स्वास दृष्टी कोन से आपके लिए क्या संकेत दे रहा है तो पहली अवस्था में समझने का प्रयास कीजिएगा आपके लगन के स्वामी होते हैं शनी महराज और लगन में ही संचन कर रहे हैं यहां एक बात तो बहुत इस अच्छा है किन्तु शनी देव शने डिले के एकारक हैं और लगनव्यक्ति का व्यक्तित्व होता है ऐसे स्थाथी में शनी महराज का होना कहीं ना कहीं आलस्य प्रवर्थि को भी अक्टीवेशन देता है और हात पेरों में दर्द सर में दर्द कमर दर्द यह चोटी- कर्म के उपर फोकस करते हैं तो ये न्याय प्रिय भी हैं आपको अपने कर्म का फल अवश्य रूप से देते हुए पाए जाएंगे। स्वास्त दृष्टी कोण आपका बड़ा अच्छा है सिर्फ आलस्य की प्रवर्ती आपको दिखने को मिल सकती है तो सितंबर के महीने में इसे त्यागने का प्रयास कीजिएगा। बात करें यदि करियर दृष्टी कोण क्या संकेत दे रहा है तो आपके कर्म भाव के स्वामी होते हैं शुक्र देव। और सितंबर के महीने में 24 सितंबर तक ही आपके अश्टम भाव में संसरन करेंगे उसके पश्चात भाग्य में तो आ रहे हैं कि तू नीच के होंगे। तो सितंबर के महीने में कर्म शित्र में आपको छोटे-छोटे से अबस्टेकल अवश्यरूप से देखने को मिल सकते हैं जैसा आप चाह रहे हो उस प्रकार के इस्थियां सितंबर के महीने में ना बन पाए ऐसे बहुत प्रबल योग बने हुए हैं दी मोटीवेट नहीं होना है यही हमारा प्रयास होता है कि अगर कोई गतिविदी बन रही है और जैसा आप चाह रहे हैं वैसी स्थिया आपके सामने प्रकाट नहीं हो पा रही है तो सबसे पहली गतिविदी क्या होती है व्यक्ति फ्रस्टेड हो जाता है और जल्द बाची म इंदर कोई गलत decision ले बैखता है वही इस्ततियों से बचाने का हमारा आपको प्रयास है सितंबर के महीने में आपके कारियों में रुगाउटे देखने को मिलती है तो बिल्कुल टेंशन मत किजिएगा आपको पता है पहले से ही बताया जा रहा है कि सितंबर में इस प्रकार क तनाव देने का प्रयास करेगी किम्तु आप सहज तरीके से अपने लक्ष को साधते हुए धीरे-धीरे से आगे बढ़ने का प्रयास करेंगे तो ये जो शुक्र देव की स्टती है ये शिग्रता से राशी परिवर्थन करकर आपकी दती विधियों को सामान्य करती हुई प परजित करने की गति विधी सितंबर के महीने में शनी महराज आपके सामने प्रकट करने वाले हैं तो एक स्पस्ति करनत होता है कि बैठ कर कुछ भी नहीं होगा आप जो कारिये करेंगे ये न्याय की मूर्ती है न्याय प्रदाता है शनी महराज और अपने कर्म को साधते बात करें यदि भाग्यकी तो भाग्यकी गति विधिया आपका बड़ा ही अच्छा सहियोग करने वाली हैं अब आपके मन में प्रश्न आएगा कि कर्म गति विधिया जब हमारे पक्षमे नहीं है सेतंबर में तो भाग्यके साथ कि इस्तती कैसी बनेगी यही समझने की गन और यही है जोतिश का ग्यान गती विदिया हमारे पक्ष में नहीं है फिर भी बहुत जादा आउट ओफ कंटोर नहीं जा रही है भाग्य कहीं ना कहीं हमारा साथ देता हुआ पाया जा रहा है इस्ततिया अनुकूल ताकि इस्ततियों को प्रदर्शित कर रही है इन तरीके से ही जीवन में बैलेंसिंग बनती है आपका भाग्य शपूरे सितंबर आपके भाग्य स्थान पर ही रहेगा अद्भुद रूप से यहां पर लाब देते हुए पाई जाएंगे बुद्ध महराज तो भाग्य के स्थतियां बनी रहेगी कारिय में डिले देखने को मिलता है उससे आप फ्रस्टेट ना हो अपनी गती विदियों को गड़ते रहेंगे तो सफलता मिलना आपको तै हो जाएगे यदि बात करें यात्रा इस्थति क्या संकेत दे रही है तो व्यापारिक यात्राओं की गती विदियां सितंबर के महीने में यदियाप करने की हो जाता है तो यहां पर व्यापारी के आत्राइं आपके लिए अच्छी है बात करें यदि शिक्षा इस्तती की तो शिक्षा अवस्था के अंदर जहां एक तरफ पंचम भाव के स्वामी शुक्र महराज जा रहे हैं आपके श्ष्ट अश्टम भाव में वहीं दूसरी तरफ आपकी कुंडली में मंगल महराज पंचम भाव में संच्रन करते हुए पाए जाएंगे ये श्टती और मंगल क्या है सेनापती हैं तो आपको एक जुजारूपन अपने लक्ष को साधने की ताकत यहां पर मंगल महराज देते हुए पाए जाएंगे और इस श्टती का यद आप पालंग करते हैं तो निश्चित रूप से विध्या शेत्र की इस्तती का यूग आपके लिए अच्छे संकेत देने जा रहा है। बात करें दामपत्य जीवन की इस्तती में तो दामपत्य जीवन की इस्तती भी सितंबर के महीने में आपके लिए सामान नेगत रहेगी बहुत अच्छा भी नहीं बहुत बुरा भी नहीं सामान नेगत इस्तती में थोड़ी सी बैलेंसिंग बना कर यदिया आप रखेंगे त बहुत अच्छी स्थिती का योग बन धराता है और बात करें प्रेम संबंधों के स्थिती में तो सितंबर के महीने में मिला जुलासा फल आपके साथ बना रहेगा कभी रूठापन हो गया, कभी मनमुटाव हो गया, कभी बड़ा ही इसनी है देखने को मिल रहा है ऐसा मनमुटाव और प्रेम संबंधों दोनों मिश्रित अफल आपके लिए सितंबर के महीने में प्रदर्शित होते हुए पाए जाएंगे जो आईए जानते हैं, अब उस ब्रह्मकी के बारे में जिसका पालन करकर आप सितंबर के महीने को बना सकते हैं यादकार पहली स्थि में शनी चालीसा का पाठ सायंकालीन समय में सूर्य अस्त होने के प्रशाक यदि आप करते हैं इसका बेहद स्रेश्ट लाब आपके सामने प्रदर्शित होता हुआ पाया जाएगा और इसी के साथ में गणपती की आराधना करना गरीब व्यक्तियों को शनी वार के दिन तेल में तली हुई वस्तू कोई कचोड़ी, समोसा, पकूड़ी या सागुच भी ले लिया और किसी ऐसाहय व्यक्ति की साहयता कर दी तो शनी और बुद्ध दोनों मिलकर आपके लिए खूलते हुए पाये जाएगे सुक सम्रिद्धी के द्वार आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई है जानकारी आपको पसंद आएगी कल फिर से एक नई जानकारी लेकर आपके सामने उपस्तित होगा तब तक के लिए नमस्कार